नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। यहाँ पे आज हम ये व्याकरण की प्रश्नोत्तरी पहली बार प्रारंभ कर रहे हैं। समय सुबह रहेगा, इसको जल्दी से जल्दी हम प्रयास करेंगे कि कंटिन्यू करें और आपकी जो परीक्षाएँ हैं उन तक हम इस सीरीज को समयानुसार उपलब्ध करा सकें। तो हमारे साथ जुड़े हुए हैं अल्पना मिश्रा, रत्नम, ज्ञानेंद्र सिंह, अमिता, आप सभी का बहुत बहुत अभिनंदन, बहुत बहुत स्वागत, सुप्रभात, मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो आज इसी अवसर पर हम ये व्याकरण का जो कार्यक्रम है या व्याकरण की जो प्रश्नोत्तरी है वो प्रारंभ कर रहे हैं। सभी लोग नित्य प्रति इसी समय पे उपलब्ध हों। जब भी हम व्याकरण का कुछ भी भाग आप तक पहुंचाएंगे या व्याकरण की कोई भी जानकारी आप तक उपलब्ध कराना चाहेंगे तब हम आपको सुबह का ही समय देंगे। जी हाँ, रिंकी सिंह जी गुड मॉर्निंग। प्रारंभ करते हैं व्याकरण की प्रश्नोत्तरी को, सभी बिंदुओं को उद्घाटित करते हुए, सभी बिंदुओं को परिचायित करते हुए प्रारंभ करते हैं पहला प्रश्न। और आपको बताना है कि बहराइच, रायबरेली, सुल्तानपुर, डॉर यहाँ पे डैश है, आपको बताना है कि बोली के क्षेत्र हैं छत्तीसगढ़ी, ब्रजभाषा, बघेली और अवधी। तो इनमें से कौन सा बिल्कुल सही उत्तर होगा? आप अपने उत्तर को शीघ्र अतिशीघ्र उपलब्ध कराएं। जी हाँ, यहाँ पे हम बात करेंगे हिंदी की बोलियां और हिंदी भाषा के अंतर्गत जो अपभ्रंश हैं जिनको हम सात सात भागों में रख सकते हैं, सौरसेनी, मागधी, अर्धमागधी। जी हाँ, सौरसेनी, मागधी, अर्धमागधी और खस, ब्राचड़, इस प्रकार से हम देख सकते हैं। जी हाँ, शरीफ और ज्ञानेंद्र सिंह जी, आपका भी अभिनंदन, आपका भी स्वागत। तो आपको इनमें से ए, बी, सी और डी में से एक विकल्प का चुनाव करना है। जी हाँ, हम उत्तर प्रदेश की इन, इन तीन क्षेत्रों की बात कर रहे हैं, सुल्तानपुर जो कि इलाहाबाद के आसपास में पड़ता है, रायबरेली और बहराइच, ये सभी क्षेत्रों में आपको सही चुनाव करना है। और मित्रों बिल्कुल सही उत्तर होगा डी ऑप्शन, यानी आपको विकल्प चुनाव करना था डी का, अवधी परिक्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। अवधी का मित्रों मूल क्षेत्र जो है वो मूल क्षेत्र मिलता है हमें अयोध्या के आसपास, अयोध्या, फैजाबाद, ये जो परिक्षेत्र है अवधी का ओरिजिन है, मूल है, यहां से ही अवधी के प्रारंभीकरण हुआ है और उसके बाद में यह शेष परिक्षेत्र में फैली है। तो प्रारंभ करते हैं दूसरा प्रश्न, आयो किस बोली का शब्द है? महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप सभी को सही उत्तर उपलब्ध कराना है।
ब्रज, भोजपुरी, अवधी और खड़ी बोली, इनमें से एक विकल्प। जी हाँ, आप सभी को बताना होगा आयो किस बोली का शब्द है। रिंकी सिंह, ज्ञानेंद्र जी का दोनों का उत्तर आ चुका है। प्रश्न आपको कम से कम समय में ही चुनाव कर लेना है, इसलिए थोड़ा सा शीघ्रता करें और शीर्ष पांच लोगों में आप अपना नाम अंकित करें। जी हाँ, शरीफ, अल्पना मिश्रा, और भी प्रश्न के विकल्प आ चुके हैं। ए और सी दो प्रकार के विकल्प आए हैं। आयो किस बोली का शब्द है। जी हाँ, मैं आपको इस पंक्ति के माध्यम से एक हिंदी साहित्य की एक पृष्ठभूमि से जोड़ता हूं, जहां पर उद्धव गोपी संवाद में ये भ्रमर गीत में कहा जाता है कि आयो घोष बड़ो व्यापारी। जी हाँ, जगदीश तिवारी जी, बहुत बहुत अभिनंदन, बहुत बहुत स्वागत। आयो घोष बड़ो व्यापारी, यानी घोष कौन, वहां पर सीधे सीधे साफ साफ कहा जाएगा इसमें सही उत्तर के रूप में ब्रजभाषा। जो भी मैंने पंक्ति आपको बताई वो ए ऑप्शन के रूप में रहेगी, ब्रजभाषा के रूप में रहेगी, और यह सूरदास जी की महत्वपूर्ण पंक्ति है। तो आप जब भी प्रश्न का चुनाव करेंगे, विकल्प का चुनाव करेंगे, तो उस पर थोड़ा सा चिंतन बहुत ही आवश्यक है। यदि चिंतन नहीं करेंगे तो बहुत सामान्य सी बात आप गलत कर देंगे। तो आगे देखते हैं तीसरा प्रश्न, कौन सी बोली पूर्वी हिंदी की नहीं है? मित्रों, यहाँ पे जो पूर्वी हिंदी शब्द लगा हुआ है, इससे आपको भारत का क्षेत्र देखना होगा कि पूर्वी हिंदी के अंतर्गत कौन सा। जी हाँ, अमिता सिंह जी, बहुत बहुत धन्यवाद। सूरदास ब्रजभाषा का प्रयोग करते थे और ब्रजभाषा के सुपरिचित प्रतिष्ठित कवि के रूप में थे। जी हाँ, विकल्प आप सभी बताएंगे, भोजपुरी, अवधी, छत्तीसगढ़ी और भगेली, सॉरी बघेली। तो कुल मिलाकर के हम देखें तो हिंदी में लगभग 18 बोलियों का प्रयोग किया जाता है, जो प्रासंगिक है, महत्वपूर्ण है, और इन 18 बोलियों का परिक्षेत्र भी मिलता है। सबसे पहले तो हम जान लें कि भाषा क्या है। हमारी अभिव्यक्ति का माध्यम है और यह तीन भागों में बांटा जाता है, मौखिक, लिखित और सांकेतिक। इन तीन भागों में से आपको ध्यान देना है, इन तीनों ही भागों का ध्यान रखना है। प्रश्न परीक्षाओं में इस तरह से पूछते हैं। भाषा के अंतर्गत जो छोटे बड़े परिक्षेत्र हैं वो भाषा, विभाषा, बोली, उपभाषा, संपर्क भाषा। जी हाँ, नमस्ते वैशाली जी। सही उत्तर ए ऑप्शन होगा, भोजपुरी जो है वह पूर्वी हिंदी की नहीं है। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, शेष अवधी, छत्तीसगढ़ी और बघेली यह पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आते हैं। पश्चिमी हिंदी की प्रमुख बोली कौन सी है? विकल्प हमारे पास में सही हैं चार विकल्पों के रूप में, और आपको बताना है खड़ी बोली, बांगरू, ब्रज भाषा और बुंदेली। जी हाँ, पश्चिमी हिंदी की प्रमुख बोली कौन सी है? खड़ी बोली, बांगरू, ब्रज भाषा और बुंदेली।
जी हाँ, राहुल सैनी जी हमारे साथ उपस्थित हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जी हाँ, बिल्कुल सही उत्तर पश्चिमी हिंदी के रूप में, प्रारूप में आपको सही उत्तर चुनाव करना है। विकल्प हैं हमारे पास चार, ए, बी, सी और डी। तो इनमें से जो बिल्कुल सही उत्तर होने वाला है वो होगा पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कौन सी है, तो वो आपको बताना था सी ऑप्शन। अगला प्रश्न देखते हैं, खड़ी बोली किस अपभ्रंश से जन्मी मानी जाती है? जी हाँ, सही उत्तर के रूप में आपको बताना होगा खड़ी बोली किस अपभ्रंश से जन्मी मानी जाती है। सही उत्तर, सभी विकल्प महत्वपूर्ण हैं, आप सभी के बारे में थोड़ा सा ध्यान अगर लगाते हैं तो उत्तर आपका सही हो जाएगा। जी हाँ, सुखदीप सिंह जी, सत श्री अकाल। व्याकरण का प्रश्नोत्तरी का क्रम हमने प्रारंभ किया है, तो हमारे चैनल GuruChela ACADEMY में आप सभी नित्य प्रति जुड़ें। प्रयास करेंगे कि हम ये प्रश्नोत्तरी आपको इसी सुबह के समय उपलब्ध करा सकें। जी हाँ, और बिल्कुल सही उत्तर जो होगा मागधी, शौरसेनी, पैसाची और अर्धमागधी। जी हाँ, मकर संक्रांति की सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ, बधाइयाँ। सही उत्तर बी ऑप्शन शौरसेनी। देखिए एक सूत्र है, अगर आप वह सूत्र याद कर लेंगे तो आपके प्रश्न गलत होने की संभावनाएँ थोड़ी सी कम हो जाएँगी। शौर पश्चिमी, अर्ध पूर्वी, मगध बिहारी के हैं नाम। जब हम इतिहास पढ़ते हैं तो मगध को बिहार से जोड़ते हैं, मगध का उत्कर्ष पढ़ते हैं, और मगध जो परिक्षेत्र है वह बिहार के अंतर्गत आता है, तो मागधी में बिहारी हिंदी आएगी। तो शौर पश्चिमी, अर्ध पूर्वी, अर्धमागधी में पूर्वी अप, पूर्वी हिंदी आएगी। इस प्रकार से आपको यह ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं, छह नंबर, हिंदी के कौन से उपभाषा वर्ग में छत्तीसगढ़ी बोली आती है? विकल्प है हमारे पास बिहारी, पहाड़ी, पूर्वी और पश्चिमी हिंदी। जी हाँ, बिल्कुल सही उत्तर के रूप में जगदीश तिवारी, मीनाक्षी गौर, ज्ञानेंद्र सिंह जी का भी उत्तर आ चुका है, अल्पना और अमिता जी का भी उत्तर आ चुका है। जी हाँ, वैशाली जी, लगभग सभी का सी उत्तर है और ये आपका सही उत्तर जो है वो सी ऑप्शन ही रहेगा। पूर्वी हिंदी के रूप में आपको ये भाषा वर्ग का चुनाव करना था। अगला प्रश्न देखते हैं हम, सात नंबर, बघेली किस उपभाषा से संबंधित है? जी हाँ, बघेली किस उपभाषा से संबंधित है? राजस्थानी, पूर्वी हिंदी, बिहारी और पश्चिमी हिंदी।
मित्रों, आप सभी ये जो प्रश्न है, यह सभी प्रश्न संख्या भी इंक्लूड करें, कैलकुलेट करें कि कितने प्रश्न आप सही कर पा रहे हैं। तो TET, CTET, TGT, PGT, DSSB, GIC lecturer, REET, इन सभी परीक्षाओं के लिए आपको इस प्रश्न उत्तरी से 110% सफलता मिलने वाली है। देवाशीष महाते जी, बिल्कुल सही उत्तर बी ऑप्शन होगा, पूर्वी हिंदी। अगला प्रश्न देखते हैं हम, आठ नंबर, किस बोली को कौरवी कहा जाता है? बहुत पॉपुलर प्रश्न है, कई बार पूछा गया है और हमारे रोजमर्रा प्रयोग की जाने वाली बोली या भाषा से जुड़ा हुआ है। जी हाँ, बिल्कुल सही उत्तर जगदीश तिवारी जी आ चुका है और आपको सी ऑप्शन ही चुनाव करना था। तो खड़ी बोली जिसका सबसे पहला कवि हम अमीर खुसरो को मानते हैं, तो खुसरो जो थे वो दिल्ली के आसपास में रहते थे, दिल्ली परिक्षेत्र में रहते थे। दिल्ली के पास में ही एक कौरव प्रदेश है और वह कौरव प्रदेश उसी के परिक्षेत्र की ये बोली थी। जब भी बोली एक बड़ा परिक्षेत्र धारण कर लेती है तो वह भाषाई रूप धारण कर लेती है। तो वर्तमान में जिस मानक हिंदी या स्टैंडर्ड लैंग्वेज का प्रयोग हम करते हैं वह और कोई नहीं, वह खड़ी बोली ही है जिसका मूल नाम कभी कौरवी हुआ करता था। जी हाँ, अगला प्रश्न है नौ नंबर, किस उपभाषा वर्ग ने बांगरू बोली को रखा? पश्चिमी हिंदी, बिहारी, पूर्वी और पहाड़ी। जी हाँ, उत्तर उपलब्ध कराएं सही उत्तर के रूप में। विकल्प हमारे पास है नौ नंबर प्रश्न में चार। अरविंद राणा जी हमारे साथ उपस्थित हैं, सुप्रभात मित्र। विकल्प जो होगा इस प्रश्न का बिल्कुल सही होगा ए ऑप्शन, यानी पश्चिमी हिंदी आपको विकल्प के रूप में चुनाव करना होगा। बहुत ही शीघ्र हम व्याकरण के कुछ लाइव क्लासेस स्टार्ट करने वाले हैं डायरेक्टली, जिनमें हम अधिक से अधिक व्यवस्थित और विश्लेषित अध्ययन आप सभी को उपलब्ध कराएंगे। और बिल्कुल सही उत्तर ए ऑप्शन होगा, पश्चिमी हिंदी बांगरू बोली के अंतर्गत आती है। जो बांगरू है वह पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती है। ब्रज भाषा क्या है? कम से कम 700 से 800, जी हाँ, 700 से 800 वर्षों तक एक छत्र राज करने वाली जो भाषा है उस ब्रज भाषा की हम बात कर रहे हैं। तो अगर आप ब्रज भाषा से हिंदी साहित्य का एक छत्र राज देखते हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि उसका ओरिजिन क्या है, उसका मूल क्या है, कहां से वह निकल करके निखर करके सामने आई है। जी हाँ, विकल्प चुनाव करें सही उत्तर के रूप में।
जी हाँ, बिल्कुल सही उत्तर। आज पहली क्लास है, संख्या थोड़ी सी कम है, लेकिन अगर हम ये कंटिन्यू करते रहेंगे तो बिल्कुल निश्चित ही आप सभी जुड़ेंगे। सत्रह से अठारह लोग हमारे चैनल को देख रहे हैं, लाइव चेक कर रहे हैं, लेकिन किसी ने भी अभी लाइक नहीं किया। तीन लाइक हमारे सामने इस बटन में दिख रहे हैं, तो आप प्रयास करें कि इसको लाइक करें। बिल्कुल सही उत्तर, विनय पत्रिका की भाषा कौन सी है? जी हाँ, ये पहला प्रयास है हमारा कि हम व्याकरण की पहली प्रश्नोत्तरी प्रारंभ करें। तो आप अगर सहयोग करेंगे तो ये हम नित्य प्रति भी प्रारंभ करेंगे। विनय पत्रिका, सूर तुलसीदास के बारह ग्रंथ हैं। जी हाँ, सूरदास के बारह ग्रंथ हैं, सॉरी माफ कीजिएगा, तुलसीदास जी के, जिनमें छह ब्रज भाषा के हैं और छह अवधि के हैं। दो भाषाओं के ज्ञानी कहे जाते हैं और वह हमें उसी में आपको ये देखना है कि कौन से प्रश्न जो उनके ग्रंथ हैं वह ब्रज भाषा के हैं। विकल्प आप सभी चुनाव करें बहुत ही शीघ्र। जी हाँ, ब्रज भाषा और अवधि दोनों पर ही समान अधिकार रखने वाले हम तुलसीदास जी की चर्चा कर रहे हैं। भक्तिकाल की रामाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि कवि, बिल्कुल सही उत्तर होगा बी ऑप्शन। सॉरी, यहाँ पे विनय पत्रिका जो होगा, जी हाँ, विनय पत्रिका की भाषा ब्रज होगी। ये जो उत्तर है वो थोड़ा सा गलत है, विनय पत्रिका की भाषा आपको ब्रज लगानी थी। अगला प्रश्न देखते हैं, बिहारी हिंदी का रूप नहीं है। विकल्प है हमारे पास चार, भोजपुरी, मगही, मैथिली और अवधी। तो बिहारी के अंतर्गत नहीं आता, बिहारी हिंदी के अंतर्गत नहीं आता। सही उत्तर के रूप में बारह नंबर प्रश्न पे बात करेंगे। जगदीश तिवारी, देवाशीष मोहते, अल्पना, सुखदीप, अरविंद, वैशाली, अमिता, राहुल सैनी, ज्ञानेंद्र, मीनाक्षी, सभी का उत्तर आ चुका है। प्रश्न चुनाव करते रहें। जी हाँ, रिंकी सिंह जी उत्तर उपलब्ध करा चुकी हैं। बिल्कुल सही उत्तर इन उक्त चार विकल्पों में से जो होगा वो आपको चुनाव करना था डी ऑप्शन। यानी मैंने आपको बताया कि अर्ध सौर पश्चिमी, अर्ध पूर्वी, मगध बिहारी के हैं नाम। जब बिहार परिक्षेत्र में चलेंगे तो सबसे पहली तो हमें भोजपुरी मिल जाएगी उसमें। इसके अतिरिक्त विद्यापति भी दरभंगा के बिहार के रहने वाले थे, इसलिए हम सीधे सीधे मैथिली को जोड़ लेंगे और म से मैथिली और म से मगही भी होता है, तो ये सीधे सीधे हमें मिल जाएगा। बिल्कुल कोई भी इसमें गलत होने जैसा कुछ भी नहीं था। बिल्कुल सही उत्तर इसमें अल्पना जी आपका उत्तर गलत है जो कि नहीं होना चाहिए था। मगही, भोजपुरी, मैथिली ये तीनों ही बिहारी हिंदी के रूप हैं और अवधि जो है वह उसका रूप नहीं है। अगला प्रश्न है तेरह, बिहारी हिंदी बोली का क्या नाम है?
अब आपको बताना है, ये तो बहुत आसान हो गया, रिपीटेड क्वेश्चन कह सकते हैं। सही उत्तर आप हमें उपलब्ध कराएं, बिल्कुल जो होगा इनमें से। जी हाँ, बिहारी हिंदी बोली का प्रमेश डिमरी जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, धन्यवाद आपका, स्वागत है हमारे चैनल GuruChela ACADEMY में। बिल्कुल सही उत्तर यहाँ पर भी होगा आप सभी का ए ऑप्शन। बहुत सामान्य है, ये रिपीट क्वेश्चन हो गया, इस तरह का ही क्वेश्चन हम इसके पहले पूछ चुके हैं। और बात करेंगे चौदह नंबर प्रश्न, पश्चिमी हिंदी में कौन सी बोली आती है? जी हाँ, पश्चिमी हिंदी में खुशबू सिंह जी बहुत बहुत स्वागत है। सीधे सीधे प्रश्नों का चुनाव करें, विकल्पों की उपलब्धता प्रदान करें। जी हाँ, पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोली आती है? मगही, कन्नौजी, मैथिली और अवधी। जी हाँ, पश्चिमी हिंदी में कौन सी बोली आती है आपको बताना है, मगही, कन्नौजी, मैथिली और अवधी। सही उत्तर बी ऑप्शन होगा। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, कौन से क्षेत्र में ब्रजभाषा नहीं बोली जाती? जी हाँ, समीर अली जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, गुड मॉर्निंग। ब्रजभाषा नहीं बोली जाती, धौलपुर, सरगुजा, मथुरा, आगरा, इस तरह से भी प्रश्न पूछा जाता है। बोली उपलब्ध करा के आपसे कहा जाता है कि यह कौन से परिक्षेत्र में बोली जाती है अथवा नहीं बोली जाती, तो यह आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे विकल्पों में से सही उत्तर के रूप में जो होने वाले हैं वो हैं धौलपुर, सरगुजा, मथुरा और आगरा, और सही उत्तर होगा। नीलम पाठक जी भी हमारे साथ उपस्थित हैं, धन्यवाद चैनल में उपस्थित होने के लिए, लाइव क्लास में उपस्थित होने के लिए। ए ऑप्शन होगा, इसलिए आपको धौलपुर विकल्प चुनाव करना होगा। तो पंद्रह नंबर में क्या होगा? धौलपुर। तो बिल्कुल सही उत्तर। बाकी सारे जो ब्रजभाषा परिक्षेत्र के अंतर्गत हैं, सरगुजा, मथुरा और आगरा। मथुरा और आगरा तो आपको पता ही होगा, भरतपुर तक ब्रजभाषा का प्रयोग किया जाता है, जो कि राजस्थान के थोड़े से परिक्षेत्र के अंतर्गत आता है। तो कहीं ना कहीं ये जो आसपास का परिक्षेत्र है ये ब्रजभाषा से जुड़ा हुआ है, लेकिन धौलपुर नहीं है। अगला देखते हैं सोलह नंबर प्रश्न, आपको बताना होगा गढ़वाली, छत्तीसगढ़ी, खड़ी बोली, बांगरू, इनमें से कौन सी बोली है जो रामपुर में बोली जाती है? जी हाँ, उत्तर प्रदेश के जो बोलियों के परिक्षेत्र हैं उनके बारे में अगर आपको ध्यान देना है तो एक बार आप जो यहाँ का मैप है, नक्शा है, उसको एक बार ध्यान दें। नीरव वर्मा जी हमारे साथ उपस्थित हैं, रुखसार बाई भी विकल्प चुनाव कर रही हैं, प्रियंका पांडे जी गुड मॉर्निंग। बिल्कुल सही उत्तर जो होगा वो होगा सी ऑप्शन। यानी अगर हम बात करेंगे तो जैसे ही हम उत्तर प्रदेश में लखनऊ से थोड़ा आगे ये क्रॉस करते हुए बरेली की तरफ बढ़ेंगे तो बरेली के आगे का जितना परिक्षेत्र है, सहारनपुर, मुरादाबाद या उसके आगे का जो दिल्ली तक का क्षेत्र है, वहां पर यह भाषा बोली जाती है और इसलिए आपको खड़ी बोली चुनाव करना था। जी हाँ, अगला प्रश्न है हमारे पास सत्रह नंबर, कर्ता कारक का विभक्ति चिन्ह ने किस बोली में प्रयोग नहीं होता? मित्रों, हम प्रयास कर रहे हैं कि प्रश्न सीधे सीधे उपलब्ध कराते हुए आपको थोड़ा सा विश्लेषण भी उपलब्ध कराएं। बिना विश्लेषण के इस प्रश्नोत्तरी का कोई औचित्य नहीं है और सही उत्तर आपको चुनाव करना होगा ब्रज, बुंदेली, अवधी और खड़ी बोली। कर्ता कारक का विभक्ति चिन्ह ने ब्रज, बुंदेली, अवधी और खड़ी बोली। प्रश्न बहुत ही श्रेष्ठ है, सही उत्तर चुनाव करना होगा लेकिन आपको, और इनमें से जो उत्तर होगा वो होगा सी ऑप्शन, अवधी। तो अवधी में ने शब्द का प्रयोग नहीं किया जाता बल्कि यह खड़ी बोली में किया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं हम, कौन सी बोली पूर्वी हिंदी की नहीं है? कौन सी बोली पूर्वी हिंदी के नहीं है? अवधी, बघेली, बुंदेली और छत्तीसगढ़ी। सारे विकल्प भी आपको उसी तरह से मिल रहे हैं। अगर आपको इससे जुड़ा हुआ वीडियो प्राप्त करना है या इस विश्लेषण को प्राप्त करना है तो हमारे चैनल के playlist में जाएं और playlist के पास में आपको हिंदी व्याकरण नाम से एक या हिंदी भाषा नाम से इकाई दो मिलेगी, जिसमें हमने भाषाई अध्ययन कराया है, जो कि संस्कृत से लेकर के वर्तमान समय की हिंदी की सभी बोलियों तक का प्रक्रम आपको उपलब्ध कराता है। तो अगर आपको जुड़ना है या वॉच करना है, जानना है, तो आप सीधे-सीधे हमारे चैनल GuruChela ACADEMY में जाएं और वहां से playlist की वीडियो चेक करें। अगला प्रश्न होगा सी नंबर, इसका उत्तर होगा बिल्कुल जो भी लोग सी विकल्प चुनाव कर रहे हैं सही है। किस जिले में अवधी बोली जाती है? सीतापुर, रायबरेली, प्रयागराज या इनमें से सभी? जी हाँ, अवधी का क्षेत्र बहुत ही विस्तृत है। सेंटर जोन या ओरिजिन या मूल इसका जो है, जहां से इसका उद्भव होता है, वो आपको मैंने बताया अयोध्या और फैजाबाद का परिक्षेत्र है, वहां से ही इसका प्रारंभ होता है अवधी का।
जी हाँ, खुशबू सिंह, प्रियंका पांडे, अरविंद राणा, शरीफ, वैशाली, अमिता, सही उत्तर देने वालों में से जो नाम है वो अगर डी विकल्प चुनाव कर रहे हैं तो होगा सीतापुर, लखीमपुर। जी हाँ, धीरेन्द्र मिश्रा जी स्वागत है आपका। सीतापुर, लखीमपुर, रायबरेली, सुल्तानपुर, प्रयागराज, प्रतापगढ़, ये सभी परिक्षेत्र अवधि के अंतर्गत आते हैं, जिनमें लखनऊ, अयोध्या, फैजाबाद भी जोड़ते लेते हैं हम। आसपास का परिक्षेत्र जो बाराबंकी है वह भी इसी परिक्षेत्र के अंतर्गत आता है और अवधि यहाँ की मूल बोली के रूप में है। मुरादाबाद में कौन सी बोली प्रयोग की जाती है? विकल्प है हमारे पास गढ़वाली, छत्तीसगढ़ी, खड़ी बोली और बांगरू। अगर आप प्रारंभ से ठीक तरह से सुन रहे हैं मेरी बातें तो आपको इस प्रश्न का उत्तर देने में कोई समस्या नहीं होगी। जी हाँ, उपलब्ध कराए विकल्प बिल्कुल सही, वो होगा गढ़वाली, छत्तीसगढ़ी, खड़ी बोली और बांगरू। जी हाँ, बिल्कुल सही उत्तर। मुरादाबाद में जो बोली जाने वाली बोली है वो होगी इनमें से सी ऑप्शन यानी खड़ी बोली। तो खड़ी बोली आप चुनाव करेंगे। मैंने आपसे बताया कि जैसे ही हम बरेली से आगे दिल्ली की ओर बढ़ेंगे तो जितना परिक्षेत्र आता है वह सब यही खड़ी बोली का प्रयोग करता है। आगे बात करेंगे अगले प्रश्न पे, 21 नंबर, आजमगढ़ किस बोली का परिक्षेत्र है? जी हाँ, ये थोड़ा सा नया प्रश्न है, अभी तक इस बारे में हमने अभी नहीं बात की। जी हाँ, एपी सर्कल, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल में उपस्थित होने के लिए। ब्रज, भोजपुरी, अवधि या इनमें से कोई नहीं। तो सही उत्तर के रूप में आजमगढ़ की बोली का परिक्षेत्र आपको बताना होगा। जी हाँ, प्रियंका पांडे, समीर अली, अरविंद राणा, सही उत्तर देने वालों में से जो नाम है वो अगर आप भोजपुरी चुनाव करते हैं तो होगा। जैसे ही हम उत्तर प्रदेश में लखनऊ से थोड़ा सा आगे या गोंडा तक बढ़ते हैं तो जितना भी पूर्वांचल का परिक्षेत्र है जिसमें आजमगढ़, अंबेडकर नगर, खलीलाबाद या गोंडा के आगे का जो भी है गोरखपुर तक का परिक्षेत्र, ये पूर्वांचल के अंतर्गत आता है। और पूर्वांचल की जो बोली है वह भोजपुरी ही मानी जाती है। अगले प्रश्न का चुनाव करेंगे, सही उत्तर आपको बताना होगा। 22 नंबर प्रश्न में किसी भाषा का जन्म सबसे पहले किस रूप में होता है? जी हाँ, किसी भी भाषा का जन्म सबसे पहले किस रूप पे होता है? और सही उत्तर बोली, उपभाषा, भाषा, इनमें से कोई नहीं।
जी हाँ, सबसे पहले जो परिक्षेत्र होता है वह बोली का होता है। कोस कोस पर बदले पानी, चार कोस पर बदले बानी जैसे उद्भावनाएं हमें मिलती हैं। यानी एक छोटे से परिक्षेत्र, एक गांव, एक कस्बा या एक शहर को हम मान लेते हैं कि बोली के अंतर्गत आता है। जैसे ही यह इससे आगे बढ़ता है, धीरे-धीरे बोली जो है वह विभाषा या उपभाषा में तब्दील हो जाती है और यह कभी भी भाषा का रूप ले सकती है। जैसे ही इसमें साहित्य की अतिशयता हो जाती है, साहित्य अधिक लिखा जा-, जाने लगता है और अधिक से अधिक लोगों के द्वारा एक बड़े परिक्षेत्र के द्वारा बोली जाने लगती है। महाराज रघुना-, रघुराज सिंह किस भाषा क्षेत्र से संबंधित कवि थे? रघुराज सिंह की चर्चा हम कर रहे हैं, रीवा के रहने वाले थे। मैंने आपको इनका निवास स्थान भी बता दिया ताकि थोड़ा सा आपके लिए आसान हो जाए। तेईस नंबर प्रश्न पे चर्चा कर रहे हैं, इसके बाद दो प्रश्न और रहेंगे और आप जरूर ये देखें कि कितने प्रश्न 25 में से आपने सही किए और इसका हमें उत्तर उपलब्ध कराएं, संख्या उपलब्ध कराएं। तो मित्रों बिल्कुल सही उत्तर जो होगा इनमें से अवधी, ब्रज, भोजपुरी और मैथिली, सही उत्तर के रूप में जो होगा वो ए ऑप्शन होगा। रीवा नरेश जो हैं रघुराज सिंह, वो इलाहाबाद के परिक्षेत्र के आसपास रहने वाले हैं। रीवा वैसे तो मध्य प्रदेश में पड़ता है, लेकिन इलाहाबाद से लगभग 50 से 60 किलोमीटर की दूरी ही इसकी होगी, इसलिए यह किस परिक्षेत्र में आता है? अवधी के परिक्षेत्र में आता है। तो रघुराज सिंह कौन सी बोली के हैं? अवधी के। ए ऑप्शन सही होगा। 24 नंबर प्रश्न, बांदा में प्रयोग की जाने वाली बोली कौन सी है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहां से प्रश्न कई बार आपसे पूछा गया, विकल्प चुनाव करके आपको उपलब्ध कराना होगा सही। बुंदेली, बघेली, ब्रज और अवधी। जी हाँ, हमीरपुर, झांसी, उरई, जालौन, ये भी महत्वपूर्ण बोली का क्षेत्र है जहां पे कई बार प्रश्न आ चुका है, लेकिन यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि बांदा में प्रयोग की जाने वाली बोली, तो बिल्कुल सही उत्तर होगा बी ऑप्शन, बघेली। बांदा में प्रयोग की जाने वाली बघेली। और मैंने जो, जो आपको बताया बुंदेलखंड, झांसी, उरई, जालौन, वहां पर बुंदेली, और बुंदेली से सीधे सीधे आशय यह है कि बुंदेले हर बोलो के मुख हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वाह तो झांसी वाली रानी थी। तो बुंदेली और बघेली में हमें बहुत बार कंफ्यूजन होता है। जैसे ही बुंदेली आता है आपको बुंदेलखंड याद आना चाहिए और तुरंत आपको झांसी की रानी की कविता याद आनी चाहिए, यानी वो पूरा का पूरा परिक्षेत्र जो कानपुर से लगभग 100 किलोमीटर की दूरी पे है उसके बारे में आपको ठीक प्रकार से जानकारी हो जाएगी। अंतिम प्रश्न है आज की प्रश्नोत्तरी का, आज हमने सिर्फ 25 प्रश्न रखे, लेकिन अगली प्रश्नोत्तरी से हम कम से कम 50 प्रश्न रखेंगे, थोड़ा सा स्पीड बढ़ाएंगे और कम से कम समय लगभग 45 से 40 मिनट की लाइव क्लास में हम प्रश्नों की चर्चा परिचर्चा करेंगे। तो मित्रों नित्य प्रति जुड़े, प्रयास करेंगे हम ये प्रश्नोत्तरी इसी समय आपको उपलब्ध कराएं आपके सहयोग के माध्यम से। जी हाँ, बिल्कुल सही उत्तर इसका होगा हमीरपुर। मैंने बिल्कुल सही अभी आपको बता दिया, वो होगा बी ऑप्शन, यानी महत्वपूर्ण से महत्वपूर्ण जानकारी आपको उपलब्ध हुई। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको प्रश्नोत्तरी की पीडीएफ प्राप्त करनी है, लाइव क्लासेस में नित्य प्रति जुड़ना है, कोई और डिटेल्स प्राप्त करनी है, हिंदी साहित्य की संपूर्ण जानकारी प्राप्त करनी है, तो सीधे सीधे संपर्क करें GuruChela ACADEMY. नीचे दिया गया contact number, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram सभी माध्यमों से। जी हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद।